में एक बार फिर से रिकॉर्ड इजाफा हुआ है, क्योंकि 24 घंटे में 46,265 नए के कोरोना केस सामने आए हैं और अकेले केरल में 31,445 ये एक दिन का आंकड़ा है, जबकि एक दिन में ही 24 घंटे के अंदर अंदर 605 लोगों ने दम तोड़ दिया। महाराष्ट्र में 5,000 से ज्यादा नए मरीज देखे गए हैं, लेकिन देश भर में सबसे ज्यादा बुरा हाल है केरल राज्य का, जहां पर 31,000 से ज्यादा covid केस सामने आए सिर्फ 24 घंटे के अंदर। और देश भर में भी आंकड़ा एक बार फिर से बढ़ता हुआ, जो चिंताएं स्वास्थ्य विभाग की भी बढ़ा रहा है, राज्य सरकारों की भी और केंद्र सरकार को भी इससे चिंता बढ़ गई है। कोरोना ने रफ्तार पकड़ ली है तो सवाल बहुत बड़ा ये कि जैसे कि अनुमान लगाया जा रहा था बड़े बड़े डॉक्टर और एक्सपर्ट्स के जरिए, क्या ये तीसरी लहर की आहट है? ये फ्लक्चुएशन आखिर क्यों, ये क्यों बार बार केसेस का बढ़ना और घटना है? लेकिन अब काफी दिन के अंतराल के बाद केसेस एकदम ज्यादा तरीके से बढ़े हैं। केरल में सबसे ज्यादा बुरा हाल है, 31,000 से ज्यादा केस अकेले केरल में हैं। ऐसे में महाराष्ट्र में फिर से महासंकट नजर आ रहा है, क्योंकि महाराष्ट्र में 5,000 से ज्यादा ये आंकड़ा 24 घंटे का है। ऐसे में वैक्सीनेशन भी तेजी से आगे बढ़ रहा है, 60 करोड़ से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लग चुकी है और लगातार सरकार की तरफ से कहा जा रहा है वैक्सीनेशन के लिए लोग आगे बढ़कर आएं, वैक्सीन लगवाएं ताकि सुरक्षित आप और हम सभी रह सकें। कम से कम थर्ड वेव के लिए तैयारी आपको और हमें मिलकर करनी होगी। अकेले सरकार या प्रशासन का ये काम नहीं है, अकेले स्वास्थ्य विभाग परेशान नहीं हो सकता। इस बीच देश में इस वक्त अब जो कोरोना के चलते हालात बने हुए हैं, सबसे ज्यादा कहर केरल झेल रहा है। 24 घंटे में 31,000 से ज्यादा कोरोना केस सामने आए। जैसे कि मैंने बताया, सबसे ज्यादा मुसीबत केरल में इस वक्त है। मेरे सहयोगी यश समीर राजू की ये रिपोर्ट आपको समझाएगी केरल के हालात।
covid केसेस को लेके केरला में लगातार केसेस बढ़ रहे हैं, जिसमें 31,000 केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। और क्या पता चल रहा है कि इंडिया में जब 46,000 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जिसमें से 70% के केसेस लगातार केरला स्टेट में ही सिर्फ रिपोर्ट हुए हैं। और लगातार covid को सिचुएशन अभी जो केरला में निकल रही है, जिसपे लगातार covid केसेस बढ़ रहा है। कुछ दिन के पहले union health minister Mansukh Mandaviya ji भी गए थे केरला और उन्होंने जाके हेल्थ मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर से भी बात किया covid क्राइसिस को लेके। बट पोस्ट ओनम सेलिब्रेशन अभी लगातार covid केसेस बढ़ गया है, जिसमें 31,000 प्लस केसेस रिपोर्ट हुए कल। और लगातार कुछ दिन पहले बकरीद सेलिब्रेशन के पहले केसेस 10 से 15,000 तक आ रहा था। अभी बकरीद सेलिब्रेशन होने के बाद जो ग्रैंडली बनाया गया था covid वायलेशन होते हुए, जिसमें 25,000 केसेस रिपोर्ट हुए। अभी जब लगभग covid केसेस बहुत खराब सिचुएशन पे था केरला में, जिसमें पता चल रहा है कि कुछ दिनों पहले covid सिचुएशन केरला में थोड़ा इंप्रूव हो रहा था, जिसमें 18,000 केसेस भी कुछ दिन रिपोर्ट हुए हैं। मगर लगातार अभी ओनम सेलिब्रेशन के टाइम पे पोस्ट ओनम सेलिब्रेशन लगातार covid केसेस बढ़ गए हैं, जिसमें 30,000 के ऊपर केसेस रिपोर्ट हुए कल एक स्टेट में। तो लगातार हेल्थ मिनिस्टर और नहीं चीफ मिनिस्टर केरला ने भी बताया है कि लगातार डिस्कस करेंगे हेल्थ और हेल्थ ऑफिशियल्स के साथ कि covid क्राइसिस और covid को कैसे टैकल करने के लिए अभी क्या क्या स्टेप्स लिया जाएंगे कुछ दिनों में। और ये भी उन्होंने ये भी बताया कि 1 लाख 1.5 लाख टेस्ट भी लिया गया था कल, जिसमें से 33,000 केसेस आए हैं। और उन्होंने बताया कि पॉजिटिविटी रेट अभी केरला में ज़्यादा है, मगर कुछ दिन पहले पॉजिटिविटी रेट जो था वो बहुत नीचे था। और जब इंडिया में 4 लाख केसेस रिपोर्ट हुए, जिसमें लगातार उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु लगातार जिसमें 30,000 के ऊपर केसेस दे रहे थे, तब केरला में केसेस बहुत कम थे। फिर अभी जब बाकी सब स्टेट्स केरला जो जब बाकी सब स्टेट्स जब covid सिचुएशन क्लियर हो रहा है, जिसमें केसेस बहुत लगातार कम हो रहे हैं, जिसमें पता चल रहा है कि covid सिचुएशन को लेके अभी कुछ दिन पहले केरला में लगातार covid केसेस 2 दिन से 3 दिन से घट रहा था। अभी ओनम सेलिब्रेशन के बाद अभी लगातार बढ़ रहा है, जिसमें 31,000 केसेस रिपोर्ट हुए हैं और 70% ऑफ the India के केसेस सिर्फ केरला एक स्टेट में रिपोर्ट हुए हैं। तो हम लगातार देखेंगे कि केरला गवर्नमेंट अभी आने वाले दिन में कैसे covid सिचुएशन को टैकल करने वाली है और क्या क्या स्टेप्स लिया जाएंगे केरला गवर्नमेंट से कि covid केसेस को लेके कम करने के लिए और प्रिकॉशनली क्या क्या स्टेप्स लिया जाए।
इस बीच तेलंगाना में भी कोरोना के नए केसेस लगातार बढ़ रहे हैं। हैदराबाद में इंडिया न्यूज संवाददाता अब्दुल बशीर ने जायजा लिया।
की जाए तो तेलंगाना में लगभग 366 covid से संक्रमित केसेस पाए गए हैं पिछले 24 घंटों में और 2 लोग की मौत हुई है covid की वजह से। तेलंगाना में सितंबर पहली तारीख से स्कूल्स खोले जाएंगे, जिसमें सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को पूरी तरह से फंक्शन होने की अनुमति दी गई है। टीचर्स को, अध्यापक को और स्टाफ को पूरी तरह से वैक्सीनेशन करवाने की आदेश दिए गए हैं। 100% वैक्सीनेशन, 100% वैक्सीनेशन के आदेश दिए गए हैं। और आंध्र प्रदेश की अगर बात की जाए तो 1601 कोरोना संक्रमित केसेस पाए गए हैं पिछले 24 घंटों में और 16 लोगों की मौत हुई है covid की वजह से। आंध्र प्रदेश में जब स्कूल खोले गए अगस्त 16 तारीख को, उसके बाद लगभग 40 अध्यापक और 17 टीचर्स को covid पॉजिटिव पाया गया है।
कोरोना की दूसरी लहर में सबसे ज्यादा तबाही अगर किसी शहर ने झेली तो वो है मुंबई। लेकिन अब उसी शहर में लोग पूरी तरह से लापरवाह दिखाई दे रहे हैं। न मास्क का पता है, न ही सोशल डिस्टेंसिंग का कोई ख्याल है। मुंबई के दादर से ये रिपोर्ट आप देखिए।
महाराष्ट्र और मुंबई जो है ये ऐसे शहर है जो कोरोना वायरस से लड़ते हर बार ही नज़र आ रहे हैं, बट अब जो है सेकेंड वेव के बाद कहीं ना कहीं मुंबई और महाराष्ट्र को थोड़ी राहत मिल चुकी है।
पहले जो है फर्स्ट वेव और सेकेंड वेव के टाइम जो केसेस थे वो 10,000 11,000 हर दिन जो है रिकॉर्ड किए जाते थे, पर अब जो है इस समय के बाद सेकेंड वेव के बाद जो टाइम पीरियड है तब 300 से लेकर 400 केस हर दिन जो है रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। और इसलिए जो है मुंबई लॉकडाउन जो था वो अनलॉक हो चुका है। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ दादर मार्केट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लोग हैं, उस जो भीड़ है वो देख सकते हैं। और थर्ड वेव को ध्यान में रखते हुए भी जो है नियम जो है वो उसको फॉलो करना भी बहुत ज़रूरी है। बट लोग जो यहाँ पर है, कई लोग ऐसे हैं जो नियम का उल्लंघन कर रहे हैं और मास्क नहीं पहन रहे, सोशल डिस्टेंसिंग भी मेंटेन नहीं हो रहा है यहाँ पर। और ये एक उन इलाकों में से एक है जहाँ बहुत ही ज़्यादा भीड़ देखी जाती है। और क्योंकि अब मुंबई जो है महाराष्ट्र अनलॉक हो चुका है पूरी तरह से, इसलिए जो दुकानें हैं वो भी सुबह 8 से लेकर रात के 10 बजे तक खुली रहती है। और ये क्योंकि एक क्राउडेड एरिया है, यहाँ पर जो है एक कह सकते हैं कि जो एक मीटिंग पॉइंट होता है वो जो सेंट्रल या यूँ कहे जो सबर्बन एरियाज़ है वहाँ से ऑफिस के लिए जो लोग जाते हैं वो यहाँ से ही होकर दूसरी जगहों पर जाते हैं। इसलिए जो है भीड़ यहाँ पर सबसे ज़्यादा जमा होती है। और आप देख सकते हैं कि जो लोग हैं, जो भीड़ भाड़ है वो कितनी ज़्यादा है। और क्योंकि थर्ड वेव भी अभी जो है आने की आशंका जताई जा रही है, इतना ही नहीं जो डेल्टा वेरिएंट है उसके भी 3 से 5 केसेस जो है वो भी अभी रिकॉर्ड किए गए हैं। तो ऐसा कह सकते हैं कि मुंबई जो सेकेंड वेव से लड़ रही थी अब थर्ड वेव से भी लड़ती नज़र आने वाली है।
केसेस जब कम हो रहे थे तो आप और हम राहत महसूस कर रहे थे, लेकिन अचानक से केसेस का बढ़ना क्या इशारा करता है? हमारे साथ डॉक्टर समीरन पांडा जुड़ गई हैं, उनसे हम जानेंगे। हेड हैं इन्फेक्शियस डिसीज ICMR से हमारे साथ हैं। बहुत स्वागत है डॉक्टर समीरन आपका। जब 25,000 के करीब केसेस पहुंच गए थे तो लग रहा था शायद इसी तरीके से धीरे धीरे कम होंगे और फिर खत्म हो जाएंगे, लेकिन आज अचानक ये बढ़ा हुआ आंकड़ा लोगों की चिंताएं बढ़ा रहा है। क्या इसे थर्ड वेव की आहट के तौर पर देखें?
देखिए, जो आंकड़ा बढ़ते जा रहा है, हमें जो देखने को मिलता है, इसमें कोई आश्चर्यजनक बात है ही नहीं, क्योंकि ये वायरस के बारे में हम सोचे कोविड-19 जो बीमारी है और जिस वायरस से ये बीमारी पैदा होता है SARS-CoV-2, ये इंडिया में एक समान जैसा फैलता नहीं है। क्योंकि देखिए, सेकेंड वेव जब आया था कंट्री में, तब 10 स्टेट्स ने 80% संक्रमण कंट्रीब्यूट किया था। तो बाकी सारे जो स्टेट्स हैं वो स्टेट्स में संक्रमण इतना ज्यादा फैला नहीं था, तो second wave was not that intense. So उधर और दिल्ली और महाराष्ट्र को देख के वो स्टेट सारे जल्द से जल्द जो रेस्ट्रिक्टिव मेजर्स वो ले चुका था, तो इसीलिए उसमें भलाई एक जो देखने को मिला कि संक्रमण इतना जल्दी से नहीं फैला। लेकिन उसका अदर साइड है कि वल्नरेबल पॉपुलेशन है, तो हम ऐसे एक माहौल बना लेते हैं कि जिधर संक्रमित व्यक्ति जो हैं वो जिसमें जोखिम है उसी का साथ आजू बाजू में आ जाते हैं, भीड़ भाड़ में चलते हैं, उधर तो पता नहीं चलेगा, क्योंकि ये जरूरी नहीं है कि SARS-CoV-2 संक्रमण होते हुए सभी को लक्षण दिखाई देगा। कुछ कुछ रहता है एसिम्टोमेटिक। तो एक भीड़ में, वो शॉपिंग मॉल हो, खाने पीने का जो जगह है, रेस्टोरेंट है, जो भी हो, तो उधर संक्रमित व्यक्ति से जिन लोगों ने ससेप्टेबल है उसका नजदीक आ गए हैं तो संक्रमण फैलेगा जरूर। सो मैं जो बोलना चाहूंगा कि ये जो देखने को मिल रहा है हमें, सेकेंड वेव कम होते जा रहा था, लेकिन कुछ कुछ स्टेट्स में देखना चाहिए। So local data for local action is very very important. So सारे राज्य जो हैं अलग अलग, उनको अलग अलग जो डेटा है, और एक बड़ा स्टेट्स, मान लीजिए महाराष्ट्र बहुत ही बड़ा स्टेट है, तो उसमें सारे जो डिस्ट्रिक्ट्स है वो एक समान जैसे है नहीं। तो district level data can help taking district level measures. So मैं यही कहना चाहूंगा कि these are early warning signs. अब आपका तीन किस्म का हमें अर्ली वार्निंग साइंस मिल सकता है। नंबर 1, इंक्रीजिंग नंबर, जो हमें अभी दिखाई दे रहा है। सेकंड, इंक्रीजिंग क्लिनिकल सीवियरिटी, जिसको बीमारी होता है बहुत अग्रेसिव परिस्थिति में वो हॉस्पिटल आ जाते हैं, या वेंटिलेटर का जरूरत होते हैं, या ऑक्सीजन का जरूरत होते हैं, तो that is advance clinical disease. क्यों ऐसे हमें दिखाई दे रहा है वो भी सोचने चाहिए। और कोई नया वेरिएंट मिलता है तो वो भी एक अर्ली वार्निंग साइन होता है। तो अभी जो देखने को मिल रहा है पूरा भारत में नहीं है, तो आतंक फैलाने का कोई जरूरत नहीं। मैं ये कहना चाहूंगा कि हर स्टेट्स को अपना अपना स्टेट लेवल डेटा को ध्यान पे रखते हुए और डिस्ट्रिक्ट डिसएग्रीगेटेड डेटा भी देखना चाहिए। तो हमें जरूर ये कर सकते हैं कि ये जो तीसरी लहर जिसको हम कहते हैं थर्ड वेव, ये जरूरी नहीं है कि पूरा भारत में फैल जाएगा, ऐसा नहीं है। तो इसीलिए मैं ये कहना चाहूंगा कि जब वैक्सीन हम लगाते जा रहे हैं, आगे बढ़ता जा रहा है देश, तो उसी टाइम ये भी दिमाग में रखना चाहिए, these vaccines are not infection preventing vaccine, they are disease modifying vaccine. So vaccine लगा, बोलिए
Doctor Samiran, जब 60 करोड़ से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लग चुकी है और लगातार वैक्सीनेशन को लेकर अभियान भी राज्य सरकारों के जरिए, केंद्र सरकार के जरिए कहा जा रहा है लोगों से कि वैक्सीन लगवाइए, वैक्सीन गारंटी नहीं है कि आप कोरोना संक्रमित नहीं होंगे, उसके बावजूद जब जानकार ये भी कह रहे हैं कि थर्ड वेव आ सकती है, खतरनाक हो सकती है, उसके बावजूद लोग ना तो मास्क लगाते हैं ना सोशल डिस्टेंसिंग रखते हैं। केरल में केसेस का बढ़ना क्या ये संकेत है कि अब धीरे धीरे बाकी राज्यों में भी ऐसा होगा? और जो लोग लापरवाह बने हुए हैं उन्हें आपका मैसेज क्या है?
जरूर। तो लेकिन केरला से वो पूरा देश में फैल जाएगा, ये ऐसे सोच गलत रहेगा। केरला को सोचना चाहिए कि हमें क्या क्या सावधानी बरतना चाहिए, क्योंकि आप जो बोले हैं वो एकदम सही आपने जो बात है वो बोल चुके हैं कि वैक्सीन लगाते हुए भी हमें मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि these vaccines are disease modifying vaccines, these are not infection preventing vaccines.
हम्म hmm
So मेरा कहने का यही है कि सब वैक्सीन लगा लें, लेकिन वो भी दिमाग में रखें, ध्यान में रखें कि हमें सावधानी बरतना चाहिए, क्योंकि ये vaccines are not going to prevent us from acquiring the infection or acquisition of the infection.
हम्म
मान लीजिए मेरे को वैक्सीन लगाते हुए भी संक्रमण हो गए हैं, ठीक है, मैं अग्रसर जो परिस्थिति होते हैं, बीमारी का जो अग्रसर रूप होते हैं, advance stage of the disease, उसमें मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन मुझसे दूसरे को पास संक्रमण फैल सकता है।
हाँ,
तो एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन होने का नाते ये हमारा फर्ज बनता है कि हम सुस्त रहें, लेकिन दूसरे को लिए भी हम रिस्पॉन्सिबल बने।
बिल्कुल। बिल्कुल। और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एक देश के नागरिक को निभानी होगी, तभी कोरोना की तीसरी लहर को रोक सकते हैं, तभी ये जो केसेस अब अचानक बढ़ने लगे हैं इन्हें रोका जा सकता है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर समीरन पांडा हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये।